Hello hi welcome back, this is Rajkamal. जैसे कि आपको पता है कि लगातार बहुत बच्चे की क्वेरी रहते हैं कि किस डेट तक आपके iti Complete होना चाहिए, किस डेट तक Diploma या B.Tech Complete होने जा, हो जाना चाहिए जिससे कि आप ALP technician के फॉर्म लगा सकते हो। तो ये तारीख क्या होना चाहिए जब तक आपके Complete होनी चाहिए, B.Tech हो या Diploma हो या iti हो। तो मैं बात कर लूं, आपको पता होना चाहिए सबसे बड़ी बात कि B.Tech और Diploma है ये ALP के लिए एलिजिबल है, जबकि iti वाले किसके लिए एलिजिबल है, ALP plus technician. Now अब दूसरी बात कि यहां मैं बात करूं कि फॉर्म भरने के लिए किस डेट तक होना चाहिए। देखिए जब भी आपके फॉर्म आ जाएं, जब भी आपके फॉर्म आता है किसका, ALP technician का, ALP के टेक्नीशियन का जब भी फॉर्म आता है उसके फॉर्म से एक दिन पहले, है ना, एक दिन पहले आप तक, एक दिन पहले तक आपका क्या आना चाहिए, रिजल्ट रहना आ जाना चाहिए, रिजल्ट है ना, एक दिन पहले तक आपका क्या हो जाना चाहिए, रिजल्ट हो जाना चाहिए। मार्कशीट नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है, डिग्री नहीं बना अभी तक तैयार हुआ है कोई बात नहीं, लेकिन एक दिन पहले तक आपके रिजल्ट बहुत जरूरी हो जाते हैं। अगर ये रिजल्ट आ जाते हैं तो आप ALP के लिए हमेशा या टेक्नीशियन के लिए जी आप एलिजिबल हो जाते हैं, यानी फिर आप फॉर्म डाल सकते हो। ओके, तो ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है बच्चों का कि सर किस डेट तक होना चाहिए। दूसरी बात, बहुत बच्चा ये भी बोल रहा सर टेक्नीशियन में भी डाल सकते हैं, तो B.Tech और Diploma वाला टेक्नीशियन में तभी डाल सकता है, उसके कुछ पोस्टें होती है जो जो कि आप फिजिक्स केमिस्ट्री math से होता है ना कि टेक्नीशियन कुछ पोस्ट के लिए जो होता है सिग्नल मेंटेनर का ग्रेड वन ग्रेड टू ग्रेड थ्री भर सकता है, तो आप वहां भी एलिजिबल हो सकते हो। यानी B.Tech Diploma वाला टेक्नीशियन के कुछ पोस्ट जो होते हैं सिग्नल मेंटेनर का ग्रेड वन ग्रेड टू और ग्रेड थ्री आप भी भर सकते हो, यानी आप भी उसके लिए एलिजिबल हो। लेकिन मोस्ट ऑफ द वैकेंसी में टेक्नीशियन की वैकेंसी में B.Tech और Diploma एलिजिबल नहीं है, जबकि लोको पायलट की पूरी वैकेंसी के लिए B.Tech Diploma एलिजिबल है। iti वाला सबके लिए एलिजिबल है। अब इसमें भी है दो साल का iti, एक साल का iti, तो बहुत सारी चीजों की चर्चा करेंगे हम इसमें अपकमिंग आने वाले वीडियोस में। सबके हेडलाइन टॉपिक आप लोग देख लेना और आपको चीजें मिलेंगी। ना एक चीज मैं आपको बता देता हूं, अगर आप इलेक्ट्रीशियन ब्रांच से हैं तो जरूर रेलवे_ग्रुप ऐप को डाउनलोड करेंगे, वहां से पूरी तरीके से ALP technician के कंप्लीट इंटायर्ड कोर्स आपके लिए तैयार किया जा रहा है, तो आप उसमें शामिल हो सकते हैं, पार्टिसिपेट हो सकते हैं। Thank you.